हलो दोस्तों कैसे हो आप आज मैं आपके लिए लिखा है कि ऐसा प्रोडेक्ट जो सभी एज गुरूप्स के लोगों के लिए बहुत ही यूजफूल है बहुत तरीके से काम आता है मेरे नाम है राहूल और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी गेम्स अन्वाक्सिंग हम करते रहते हैं नएने प्रोडेक्ट्स की अन्वाक्सिंग और उनको किस तरीके से अलग अलग तरीके से यूज़ किया जा सकता है तो आज हम यह हम स्लाइम की सीरीज बनाने वाले हैं यह हमने हमारे हॉलसेलर मंगाया है यह आप भी उसको मंगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं भाई लिंक देदूगा आप वहां से इसको पर्चेस कर सकते हैं हम स्लाइम को घर पे भी बना सकते हैं तो उसके लिए मैं एक अलग से सैपरेट वीडियो बनाओगा त तो यह जो स्लाइम है जो हमें 50 रुपीज में मिली है और इसके अंदर एक टॉइज भी है तो यह क्रिस्टल मड लिखा हुआ है इसके ओपर तो अभी हम देख लेते हैं इसको खोल के यह लगवग यलो कलर की है और इसकी बिजिविलिटी काफी ज्यादा है स्लाइम की तो कॉ जलते हैं जिनको स्लाइम पसंद है उनको यह बहुत अच्छी लग रही होगी स्लाइम तो अभी हम निकाल रहें काफी सारी स्लाइम है इसके काफी सारी यूज भी है इस स्लाइम के अगर आप देखो तो आप इससे अपने काफी सारे बर्क कर सकते हो इससे जिसे जिन लोग स्ट्रेस बॉल भी बनाई जा सकती है स्ट्रेस के लिए बहुत अच्छा काम में आता है यह प्रोडेक्ट अ है तो हम इसको अब इसको अब स्लाइम को स्लाइम की तरीके से निटालते हैं इसको गुमा-गुमा के इसके अंदर हमने पूरी स्लाइम इसमें से खाली कर लिये है तो में इस स्लाइम के अंदर एक टॉइज भी मिला है उस तोईज को मलग कर लेते हैं जिस सेलर से हम ने इसको मंगाया था उसके जितने भी स्लाइम सी उनके अंदर कुछ कुछ ट्वॉइस थे इसमें स्पाइटर मन निकला है तो एक प्लस पईंट हो गया जिस स्पाइटर मैन है अब हम स्लाइम को एक साथ करते हैं पूरा स्लाइम का टोकड़ा एक साथ हो गया है तो यह एक बॉल बन गई है अब आप देखोंगे यह बॉल बन गई है और इसको आप कुछ इस तरीके से इन्हें भी रख सकते हो हखें है तो हरarna एज गूरुप का लग लग तरीके से ईसको यूज कर सकता है कि यह मरे उपर है कि हम इसको किस तरीके से यूज करें यह था सिरफ स्लाइब की अन्बॉक्सिंग और स्लाइम की क्वालिटी तो यह बहुत अच्छी क्वालीटी का है अपको देखो इसके अंदर मेरा हाथ जो है वो किलियर दिख रहा होगा तो अच्छी क्वालिटी ही है आपको बहुत जादा गीली लग रही होगी लिक्विड लेकिन मेरा आथ पर देखिया पुछ भी नहीं बिल्कुल सूखा है मेरा आद तो अच्छी क्यालिटी की स्लाइम है अगर आप इसे कच्रा भी निकालना चाहिए तो इसको इस तरीके से वापे साफ कर सकते हैं तो दोस्तो कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और इदी आपको भी स्लाइम की कुछ और वीडियो देखनी है या फिर और कोई चीच कbas के आप चाहते हैं अभॉक्स तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लख धीजिए और यदि वीडियो आया ह पसंद उसको लाइक कर देना शेयर कर देना और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए हम करते रहेंगे आपके लिए इसी प्रकार की अन्वाक्सिंग और भी चीजों की